Hello friends, Ram Ram. Friends, मैं आपके लिए फिर लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा यूजफुल वीडियो जो आपके रोज़ के काम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी और सारे tips and tricks आपको बहुत पसंद आने वाले हैं फ्रेंड्स। तो यदि पसंद आए तो एक छोटा सा लाइक ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं पहले टिप्स की तरफ, जो कि लेडीज़ के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। तो फ्रेंड्स, हम जब भी कपड़े धोते हैं, आप देखते हुए एक डर सा लगा रहता है कि कहीं किसी कपड़े से रंग ना निकल जाए, ठीक है। तो उस सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं, जब भी हम लिक्विड डिटर्जेंट डालते हैं, साथ में आप डाल दीजिए एक चम्मच नमक। जो भी नमक आप खाते हैं वह नमक एक चम्मच डाल दीजिए। इससे क्या होगा ना फ्रेंड, कपड़ों का रंग नहीं निकलेगा। कोई भी आपको डाउट रहे ना कि इस कपड़े से रंग निकलेगा तो सारे कपड़े खराब हो जाएंगे। तो आप करिए पहले ही एक चम्मच नमक और फिर इसके बाद करिए मशीन को चालू। आपके कपड़े साफ भी धुलेंगे और कोई रंग भी नहीं निकलेगा। तो ये टिप्स बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आई होगी फ्रेंड्स। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की ओर, वह भी बहुत ही यूजफुल है हमारे लिए। तो अभी समर का सीजन है और आ गए हैं वाटरमेलन। तो हम जब भी लेकर आते हैं फ्रेंड्स, तो इनके साइज बड़े होने की वजह से आधा तो यूज हो जाता है, परंतु आधा बच जाता है। और हम इसको रखते हैं तो दो तीन दिन बाद इसे यूज करते हैं तो ये थोड़ा सूखा सा हो जाता है और इसकी फ्रेशनेस एकदम से ख़त्म हो जाती है। इस सिचुएशन में आप क्या कर सकते हैं ना फ्रेंड्स, आपके घर में एल्यूमिनियम फॉइल तो होगा। एल्यूमिनियम फॉइल में आप क्या करेंगे, इसको ना पूरा रेप कर देंगे, फ्रिज में रख देंगे। इससे आपका वाटरमेलन ऐसे ही फ्रेश रहेगा, आपको मिलेगा जब भी आप यूज करेंगे। अगर आपके पास ये वाला फॉइल नहीं है तो जो पॉलीथीन आती है बाजार में सब्जियों वाली, जो ट्रांसपेरेंट होती है, आप वाटरमेलन रखकर अच्छे से बांध दीजिए, तो इससे भी आपका वाटरमेलन आपको एकदम फ्रेश मिलेगा। तो दोनों ऑप्शन मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट टिप्स बहुत ज़्यादा यूजफुल है, जो हमारी हेल्थ को लेकर है और यह बहुत छोटा सा हैक है। मैंने भी ट्राई किया है फ्रेंड्स और मुझे बहुत अच्छा लगा ये टिप्स। तो फ्रेंड्स, बतासे को लेकर है ये टिप्स। आपको उसके लिए क्या करना है, थोड़ा सा पानी लेना है और पानी न ज़्यादा गर्म होगा न ज़्यादा ठंडा, जो नॉर्मल पानी होता है वही लेना है। यह पानी आप ले लीजिए एक गिलास के अराउंड या फिर हाफ ग्लास, जितना आपको पीना हो। उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड कि दो बतासे इसमें डाल देने हैं, ओनली टू बतासे, ज़्यादा नहीं डालिए। और डालने के बाद चार से पाँच मिनट आप इसे ढककर छोड़ देंगे। कुछ ये घुल जाएंगे और कुछ पूरे से ही रहेंगे। तो पाँच मिनट बाद आपको यह इस तरह से मिलेगा। आपको क्या करना है, इन बतासों को तो खा लेना है और जो बचा हुआ पानी है उसे भी पी लेना है। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, आपको ना यूरिन की जो प्रॉब्लम है या जिसको यूरिन ठीक से नहीं होता है तो यह प्रॉब्लम समर में ज़्यादा होती है। यह टिप आप ट्राई करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वह दूर हो जाएगी। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो बस दो बतासे ही चाहिए इसके लिए, कोई महंगी चीज़ भी नहीं चाहिए। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखना, आपकी जो यूरिन की प्रॉब्लम है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। फ्रेंड्स, यह टिप आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा नेक्स्ट टिप दवाई की बोतल को लेकर है।
दवाई की बोतल को हम जब भी सफ़र में लेकर जाते हैं पन्नी वगैरह में, तो बच्चे रहते हैं तो रखना ही पड़ता है, कभी खुद के लिए भी दवाई वगैरह रखनी ही पड़ती है। तो क्या होता है, जब हम इसे बैग में पर्स में रखते हैं तो डर बना रहता है कि यह लीक ना हो जाए और हमारा बैग और दवाई दोनों का नुकसान हो जाएगा। तो उस सिचुएशन में हमें क्या करना है फ्रेंड्स, बैलून यदि आपके घर में है तो आप बैलून ले लीजिए और बैलून को ऊपर से लगा दीजिए। इससे भी आप देखोगे जो आपके मेडिसिन का जो बोतल है वो बिल्कुल भी लीक नहीं होगा। मेडिसिन की बोतल ही क्यों फ्रेंड्स, जैसे कि ये पानी की बोतल है, इसमें से भी कभी-कभी पानी निकल जाता है, तो मैंने इस पर भी बलून लगा दिया है और अब इसमें एकदम सेफ है, इसका पानी बिल्कुल नहीं निकलेगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप बच्चों को लेकर है। जब हम बच्चों को दूध देते हैं तो कभी-कभी दूध बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, उसे ठंडा करने में हमें बहुत प्रॉब्लम होती है। या तो पानी में रखते हैं या फिर थाली में फैलाते हैं और इन सब में बहुत टाइम लगता है। तो आपको एक छोटा सा चम्मच इसमें डाल देना है। इससे क्या होगा, जो स्टील का चम्मच इसमें डालने से स्टील के चम्मच उस हीट को रिजोल्व कर लेगा और दूध जल्दी ठंडा हो जाएगा। यदि दूध बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप एक या दो चम्मच भी डाल सकते हैं। तो आपको ये टिप कैसी लगी बताइएगा। इसके बाद फ्रेंड्स हम बढ़ते हैं नेक्स्ट और सबसे यूजफुल टिप्स की तरफ, जो है प्याज को लेकर। तो फ्रेंड्स मैंने एक प्याज लिया है और इस तरीके से हाफ कट कर लिया है। यह देखिए, ठीक है, इस तरीके से आप एक प्याज कट कर लीजिए। आप देख रहे हैं मैं सिंक में इसे इस तरीके से रगड़ रही हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप पूरे सिंक में लगा दीजिए और ये काम आप रात को करिएगा। फ्रेंड्स मैं आपको बता रही हूँ, यदि आप ये काम रात को करेंगे तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिलेगा। अगर कोई कीड़े मकोड़े हैं आपके सिंक में, ड्रेनेज में गंदगी है, कुछ मक्खी मच्छर हैं या कोई स्मेल वगैरह आती है ज़्यादा गंदी, तो इन सब चीज़ों को हटाने के लिए आप एक प्याज को कट करके इस तरीके से रख दीजिए उल्टा करके, और रात भर के लिए इस तरीके से छोड़ देंगे। सुबह जब आप देखोगे तो कॉकरोच है, जो कीड़े मकोड़े हैं वो सारे, मतलब जो भी अंदर रहेंगे ना, वो ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि प्याज की जो स्मेल होती है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। अब कोई भी कीड़े मकोड़े नहीं आएंगे, छिपकली भी नहीं आएगी। अब सुबह आप अपने सिंक को अच्छे से वॉश कर लीजिए। यह ट्रिक आप हफ्ते में एक या दो बार करेंगे तो कीड़े मकोड़ों का आना बंद हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो फ्रेंड्स मेरा यह टिप खाली बोतल को लेकर है। यह बहुत अच्छी टिप है फ्रेंड। इस टिप को करने के लिए बच्चे बहुत एक्साइटेड रहते हैं और ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी टिप्स है ये। इसे आप अपने बच्चों को दीजिए करने के लिए, क्योंकि समर स्टार्ट हो गए हैं और उनका भी टाइम पास होगा और आपका भी।
काम आसान हो जाएगा। तो
इसके लिए करना क्या है, बोतल के ढक्कन में हमें पाँच छः छेद करने हैं। इसे मैंने फोर्क को गर्म करके और आसानी से कर लिया था। आपके पास यदि फोर्क नहीं है तो कील से, पिन से या कैंची से भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हमें इसमें पानी भर लेना है और पानी भर के आप दीजिए इसे अपने बच्चों को। और बच्चे क्या करेंगे, जो प्लांट्स होते हैं तो नीचे तो हम जड़ों में पानी दे देते हैं, परंतु उसकी जो लीव्स होती है वह गंदी रह जाती है। इस तरीके से बच्चों को जब आप देंगे तो वो सारे प्लांट्स में इस तरीके से स्प्रे करेंगे और हमें बिल्कुल भी खरीदना नहीं पड़ेगा। हमारा स्प्रे बोतल रेडी हो गया घर में ही। जो हमारे प्लांट्स की लीव है एकदम चमक जाएगी, नीट एंड क्लीन हो जाएगी, क्योंकि हम यह मोस्टली कर ही नहीं पाते, नीचे पानी डालकर रह जाते हैं। यह बहुत अच्छी टिप्स है और बच्चों को तो बहुत मज़ा आने वाला है इस टिप्स को करने के बाद। तो आज ही यदि आपके घर में खाली बोतल है तो इसे बना लीजिए और इस तरीके से फिर बच्चों को दीजिए। बच्चे जब भी शाम का समय होगा इसमें पानी देंगे और वो खुश तो होंगे, अपनी जो पौधे की पत्तियां हैं वो भी एकदम नीट एंड क्लीन हो जाएंगी और पौधे एकदम साफ सुथरे दिखाई देंगे और बहुत ही सुंदर लगेंगे। तो फ्रेंड्स ये टिप आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स मैं वही टिप्स बताती हूँ आपको जो मैं खुद यूज करती हूँ और हमारे घर में जो भी अवेलेबल होता है, एकदम जीरो कॉस्ट की टिप्स हैं ये सब। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच और मिलते हैं अगली यूजफुल वीडियो में। इतना, इतने आप अपना और अपनों का ध्यान रखिए friends. Okay, take care, bye bye.